Gujarat के Vadodara से भगवान Ram के लिए एक ऐसा अनोखा उपहार आया है जिसका नाम इतिहास के पन्नों पर दर्ज हुआ। जी हाँ, 22 January को रामलला अपने भव्य मंदिर में विराजमान होने वाले हैं, जिसे लेकर सभी Ram भक्त अपने आराध्य को कुछ न कुछ समर्पित कर रहे हैं। इसी कड़ी में Gujarat के Vadodara निवासी Arvind Bhai Mangal Bhai Patel ने विश्व का सबसे बड़ा दीपक बनाकर इतिहास के पन्नों में इसका नाम दर्ज करा लिया है। बता दें कि 22 January को रामलला की प्राण प्रतिष्ठा होनी है और इसी दिन के लिए इस दीपक को बनाया गया है, जिसका नाम अब इतिहास के पन्नों में क्यों दर्ज हुआ, चलिए आपको सुनाते हैं उन्हीं की जुबानी।
ये दीप बनाया है हमने 1100 किलो वजन का है। उसमें जो घी समाने जाए तो 501 किलो घी समा सकता है। जो जलाने के लिए 15 किलो रुई का दिया बनाया है, दीवेट बनाया है। और ये इसका खासियत ये है कि जो दिया जलता है तो दो से अढ़ाई महीना तक ये दिया जलेगा।
तो देखा आपने कि बताया गया कि दीपक को रामलला के लिए खास तौर पर तैयार किया गया है। 501 किलो घी की क्षमता वाले इस दीपक का वजन 1100 किलो है। साथ ही दीपक को प्रज्वलित करने के लिए 15 किलो रुई से ज्योति बनाई गई है। बता दें कि ये दीपक एक बार प्रज्वलित होने के बाद दो से ढाई महीनों तक लगातार जलता रहेगा। और क्या कुछ खास है इस दीपक में, ये भी आपको सुनाते हैं।
ये किस धातु का बना हुआ है जो खास है ये?
ये हमने जो नीचे का है एसएस का है और एमएस का है, ऊपर का जो पूरा पीतल और ब्रास का बनाया हुआ है, पंचमुखी दिया है।
कितने दिन कितना दिन लगा आपको बनाने में ये?
इसमें बनाने में मेरे को एक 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 महीना लग गया। चौबीस घंटे काम किया दस कारीगरों ने, तब ये दिया बनाया है।
किसको समर्पित किया जाएगा? कहाँ पे है इस समय?
हम आए हैं बड़ौदा से Ram Mandir में समर्पित करने के लिए आए हैं।
तो देखा आपने कि इस ब्रास और पीतल के पंचमुखी दीपक को 10 कारीगरों ने एक महीने लगातार 24 घंटे काम कर पूरा किया है, जहां 501 किलो घी की क्षमता वाला दीपक 1100 किलो का है, जिसके लिए 15 किलो रुई का इस्तेमाल किया गया है और 10 कारीगरों ने मिलकर एक महीने तक इसे 24 घंटे लगातार काम कर बनाया है। इसीलिए इस दीपक ने इतिहास में नाम दर्ज कर दिया है।